रक्षाबंधन में मेरा भाई दिल्ली से आ रहा है मुझसे राखी बंधवाने। तो वो एक दिन पहले संडे को आया था तो संडे को मैं सुबह जल्दी उठी और उठते साथ मैंने है ना उसका फेवरेट डिश बनाया। आइए मैं बताती हूँ। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग ऐसा दाल बनाएँगे, ठीक है? तो मैंने एक प्याज कट कर लिया, एक टमाटर कट कर लिया, एक लहसुन ले लिया जिसमें आठ से दस कलियाँ थी, एक हरा मिर्चा और एक अदरक। सभी को अच्छे से मतलब एक इंच अदरक, सभी को अच्छे से मैं पीस लूँगी। पीस के आज हम लोग दाल का मसाला बनाएँगे, बिल्कुल ढाबे में जैसे बनता है ना उसी स्टाइल में। और सभी को बिना पानी डाले पीस लेना है, क्योंकि प्याज का पानी छोड़ता है ना और टमाटर का तो उसी से पीसा जाता है। मैं यहाँ पे दो कप अरहर दाल, एक कप मूंग दाल लिया और सभी को धो लूँगी। आपका अगर क्वांटिटी ज़्यादा हो लोगों का तो आप ज़्यादा ज़्यादा क्वांटिटी लेना, ठीक है। प्रेशर कुकर चढ़ाया, एक चम्मच मैंने देसी घी डाला, उसमें मैंने दो इलायची खोल कर डाला मतलब, और टेस्ट आएगा। और एक चिटकी ज़ीरा डाल दिया, मिर्चा का एक मिर्चा का फ़ोरन दे दिया, एक तेजपत्ता का। जब मेरा फ़ोरन ऐसे चटक जाएगा तो सभी मसाले को जो मैंने पीसा था उसको डाल के मैं भून लूँगी। गाइज ऐसे ही ढाबा में बनता है, समझे? कभी कभी आप लोग ढाबा का खा के देखना, ऐसे ही टेस्ट आएगा। उसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग मैंने नमक, आधा चम्मच हल्दी और मिर्चा डाल के मैंने भून लिया मसाले को। और उसके बाद जो दाल मैंने धोया था उसको डाल के मैं ना अच्छे से भून लूँगी, मतलब ज़्यादा नहीं भूनूंगी, पाँच मिनट भून लूँगी ताकि जितना पानी है थोड़ा ड्राई हो जाए। उसके बाद मैं है ना पानी डाल दूँगी। दाल में है ना एक इंच अगर आप पानी डालते हो ना तो आपका पानी कम नहीं पड़ता है। एक इंच मैं पानी डाल के और प्रेशर कुकर में सीटी लगा दूँगी। इससे आपको ताम झाम करने का ज़रूरत नहीं होगा, बाद में तड़का वड़का लगाने का थोड़ा बहुत तड़का लगाओगे काम चल जाएगा। अभी हम लोग चावल को धो के और चावल को फुला लेंगे, क्योंकि हमें है ना चावल भी बनाना है। हमने अपने भाई से पूछा था क्या खाओगे, वो है ना पीजी में रहता है ना अपना रूम रेंट लेके, तो मेड है ना अच्छा खाना नहीं बनाती है, जैसे तैसे बनाती है। तो वो बोला ना मैं दाल चावल और सब्जी खाऊंगा। तो मैंने चावल धोकर और फुला लिया है ताकि चावल अच्छा बने। उसके बाद चावल का पुलाव का तैयारी कर रही हूँ। एक मिर्चा को मैंने कट कर दिया और एक प्याज को पतला पतला स्लाइस कट कर देना। चावल में प्याज है ना बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। और यहाँ पे गाना बज रहा था, मैं गाना पे थोड़ा डांस वांस कर रही थी। गाइस संडे का दिन था, इतना गर्मी लग रहा था, मैंने सोचा पहले खाना बना लेती हूँ उसके बाद नहाऊंगी। तो मैं है ना दो चम्मच घी डाल दी हूँ चावल बनाने के लिए और एक चम्मच जीरा। जब मेरा फ़ोरन अच्छे से चटक जाएगा, थोड़ा सा काली मिर्च और इलायची को मैं खोल के डाल दूँगी। आपके पास जितना भी गरम मसाला हो आप डाल देना, दालचीनी और मिर्चा सबको भून लूँगी।
भूनने के बाद क्या करूँगी ना कि प्याज डाल दूँगी। प्याज को भी थोड़ा है ना लाल लाल भून लूँगी। प्याज वाला है, ये बहुत टेस्टी लगता है पुलाव, आप खा के देखना। तो भून लूँगी, उसके बाद उसमें नमक डाल दूँगी टेस्ट के अकॉर्डिंग, ताकि प्याज है ना लाल लाल भुना जाए और टेस्ट भी आ जाए। उसके बाद जो चावल मैंने धो के डाला था वो डाल दूँगी और सबको अच्छे से फ्राई कर लूँगी। थोड़ा चावल है ना पाँच मिनट तक फ्राई कर लेना ताकि इसका जो पानी है ना वो है ना भुना जाए और पानी नीचे से सूख जाए मतलब अच्छा हो जाए। उसके बाद मैं फ़िल्टर का पानी ले लूँगी। बहुत लोग बोलेंगे नल का पानी डालती है, इसीलिए मैंने दिखा दिया गाइस मैं फ़िल्टर का ही पानी डालती हूँ। मैंने तीन कप चावल लिया था तो मैं छः कप पानी डाल दी हूँ, क्योंकि ये मेरा थोड़ा सा लंबा वाला चावल है तो इसमें पानी ज़्यादा सोखता है। अगर छोटा चावल है तो आप डेढ़ कप पानी डालना आपका हो जाएगा। एक कप में डेढ़ कप पानी, बहुत लोग उंगली से भी अंदाज़ कर लेते हैं। उसके बाद मैंने फ्लेम को थोड़ा हाई कर दिया। जब मेरा चावल में बॉयल आ जाएगा तो उसके बाद मैं फ्लेम को लो कर दूँगी। तब तक मेरा चावल बन रहा है, हल्का मैं किचन साफ़ कर लूँ, मेरा किचन है ना गंदा हो गया है। उसके बाद आते हैं बैगन का तैयारी करते हैं। आज मैं बैगन है ना डिफरेंट स्टाइल में बना रही हूँ। तो गोल गोल है ना ऐसे कट कर देंगे, हल्का मोटा मोटा मतलब नहीं ज़्यादा पतला ना ज़्यादा मोटा मतलब जैसे मैं कट कर रही हूँ उतना ही कट करना है। कट करके और बैगन का आज बैगन भाजा बनाने जा रही हूँ गाइस, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। उसके बाद मैं है ना इसे पानी में नमक के सहारे डाल दूँगी ताकि बैगन है ना नमक डालने पे भी है ना थोड़ा पकता है जल्दी, मुलायम सॉफ्ट हो जाता है। उसके बाद यहाँ पे मसाले की तैयारी कर रही हूँ बैगन का। दो चम्मच मैंने कश्मीरी मिर्च, एक चम्मच नमक, दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला, काली मिर्च का पाउडर डाल दिया, हल्दी डाल दिया। उसके बाद आमचूर पाउडर डाल दिया। बैगन में आमचूर डालने में बहुत टेस्टी लगता है। लहसुन अदरक का पेस्ट डाल दिया और सभी को अच्छे से मिक्स कर लूँगी। ड्राई ही मिक्स करना है, ज़्यादा आपको है ना पानी नहीं डालना है। जो लहसुन अदरक का पेस्ट रहेगा ना वही वाला पानी से हो जाएगा। और सबके ऊपर है ना लेयरिंग कोट कर दूँगी ऐसे हाथ से, ताकि मसाला का कोट है ना अच्छे से बैगन के ऊपर चढ़ जाए और बैगन में टेस्ट आ जाए। ऐसे कर कर के कोट में रख दूँगी। और ये मैं तब बनाऊँगी जब मेरा भाई आएगा, क्योंकि मैं अभी से इसको बना के रखूँगी ना गाइस तो ठंडा हो जाएगा, खाने में टेस्टी नहीं लगेगा। फिर गरम करके खाओ तो वैसा मज़ा नहीं आता है। इसको हम हम लोग क्या करेंगे ना, चावल में लपेट लपेट के, चावल के आटा में लपेट लपेट के है ना तलेंगे और चावल का आटा ड्राई करके।
तो यहाँ पे मेरा दाल बन गया है, देख रहे हैं हल्का थोड़ा सा बस पानी डालेंगे, हल्का मोटा हो गया है, बस थोड़ा सा पानी डाल दिया। रॉबर्ट मेरा झाड़ू पोछा लगा रहा है गाइस तो यहाँ पे हल्का मतलब आधा ग्लास पानी डाल दिया, मेरा है ना दाल बन गया है। वैसे बस हम लोग नॉर्मल तड़का लगाएँगे। एक मैंने वो पैन रखा, उसके ऊपर बटर बटर डाल दूँगी और थोड़ा सा घी डाल दूँगी। जब बटर मेल्ट हो जाएगा मेरा तो कड़ी पत्ता डाल दूँगी और ज़ीरा डाल दूँगी। नॉर्मल तड़का लगाना है, बस कड़ी पत्ता, जीरा और ये लहसुन वहसुन तो सब डाल दिया था, मिर्चा और कश्मीरी मिर्च डाल दूँगी और थोड़ा सा ये गरम मसाला डाल दूँगी ताकि है ना किचन किंग मसाला, किचन किंग मसाला डाल दूँगी और फ्राई करके और है ना ऐसे तड़का लगा के बंद कर दूँगी ताकि तड़का का स्मेल है ना पूरा दाल में फैल जाए। देख रहे हैं मेरा दाल बन गया, एकदम इजी है। और धनिया पत्ता डाल के, धनिया पत्ता से दाल का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और ढक ढक दूँगी गाइस। दाल बहुत ज़्यादा टेस्टी है, ऐसे आप दाल चावल भी बना के खा सकते हो। ज़्यादा मतलब प्लेन चावल और दाल के भी साथ खाया जा सकता है। मेरा है ना चावल बन के रेडी हो गया, चाकू लगा के देखूँगी तो पानी एकदम ड्राई हो चुका रहेगा। और उसके बाद क्या करूँगी ना, उसमें थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल दूँगी और ढक दूँगी। धनिया पत्ता से फ्लेवर बहुत अच्छा आता है और तड़का लगा लूँगी। ये है ना, आप लगा भी सकते हो, नहीं भी लगा सकते हो। मैं ऐसे ही लगा रही हूँ क्योंकि मेरा भाई आने वाला था इसीलिए। और इसमें मैंने बटर डाल के थोड़ा सा काजू फ्राई कर लूँगी। फ्लेम को ज़्यादा मतलब हाई मत रखना, मैं हाई करके इसलिए फ्राई करी कि थोड़ा सा ना कलछी बार बार ऊपर उठा ले रही हूँ कि जले ना। और उसके बाद मैं है ना इसमें फ्राई कर दूँ, डाल दूँगी काजू। मेरा है ना चावल देख रहे हैं कितना खिला खिला बना है गाइस। और चलते हैं भिंडी बनाते हैं। तो भिंडी को मैं है ना दो भागों में कट कर लूँगी। पहले मैं भिंडी को भूज लूँगी। दही भिंडी बना रहे हैं गाइस आज, दही भिंडी अच्छा लगता है। भिंडी को कट कर लूँगी बीच बीच से ऐसे, और इसमें कीड़ा भी दिख जाता है कि कीड़ा है कि नहीं, ऐसे ही पूरा भिंडी कट करके। और उसके बाद गाइस भिंडी कट करने से पहले धो लेना है, नहीं तो चिपचिपा बनता है, उसमें से है ना गोंद टाइप का निकलता है। मैंने दही भिंडी बनाने जा रही हूँ गाइस, तो यहाँ पे है ना मैं दो चम्मच भर भर के दही ले ली हूँ, एकदम बड़ा वाला चम्मच से। दही को अच्छे से मिक्स कर लेना है, उसमें हल्दी, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग मिर्चा पाउडर डाल देना है, जो तीखा वाला मिर्चा पाउडर आता है वो, काली मिर्च, थोड़ा सा धनिया, थोड़ा सा जीरा, सबको डाल के अच्छे से मिक्स कर देना है। उसके बाद लहसुन अदरक का पेस्ट डाल देना है।
सबको अच्छे से मिक्स कर देना है, बस नॉर्मल मसाला डालना है, वही जीरा, धनिया बस। और उसके बाद से है ना थोड़ा सा मूंगफली मैंने पीस लिया है। मूंगफली का भी फ्लेवर अच्छा लगता है दही वाले, दही वाला भिंडी में। मूंगफली डाल के और मूंगफली को अच्छे से मिक्स कर दूँगी और उसमें है ना सारा भिंडी डाल के मिक्स कर दूँगी। थोड़ा कलर के लिए बस कश्मीरी मिर्च डाला और अच्छे से मिक्स कर लूँगी। काहे कि क्योंकि है ना दही अच्छे से मिक्स करने से है ना इससे आपका ना लम्स नहीं रहता है दही में और सब्ज़ी अच्छा बनता है और दही है ना ऑयल ऑयल छोड़ता है तो उससे है ना सब्ज़ी है ना पक, पकने में हेल्प मिलता है। उसके बाद सारा भिंडी डाल के उससे अच्छे से मैश कर लूँगी भिंडी को मसाले के अंदर। और देखिए गाइस मेरा है ना मैश हो गया है अच्छे से। और यहाँ पे मैं भिंडी बनाने के लिए मैं है ना एक प्याज को हल्का पतला पतला स्लाइस कट कर लूँगी। मैंने नहाया नहीं है इसलिए मेरा फेस ऐसे दिख रहा है। बाल में बहुत सारा है ना तेल लगा हुआ है, जाऊँगी शैम्पू करके नहाऊँगी ना तो फिर साफ़ सुथरी दिखूँगी। तो यहाँ पे चलिए हम लोग दही वाला भिंडी बनाते हैं। तो तेल डाल दिया, उसमें जीरा डाल दिया। जीरा में, जीरा जब मेरा चटक जाएगा, तेल चटक जाएगा तो प्याज डाल दूँगी। प्याज को है ना भून लूँगी, थोड़ा लाल लाल भूनना है ताकि उसके अंदर का जो पानी है ना एकदम सूख जाए। और यहाँ पे अब मैं पुदीना, धनिया और ये सब का चटनी बना रही हूँ गाइज़। ये नॉर्मल चटनी जो आप लोग घर में बनाते होंगे वही वाला। प्याज जब मेरा लाल लाल हो गया तो मैं दही वाला भिंडी डाल दूँगी और सबको अच्छे से भून लूँगी। तो ये है ना पानी बहुत कम छोड़ता है, लो फ्लेम पे है ना आप इसको भून लेना। थोड़ा सा किचन किंग मसाला डाल दिया और ढक ढक के भून लूँगी और थोड़ी देर बाद मतलब चार पाँच मिनट बाद है ना इसको लाल लाल फ्राई कर लेना है। तो गाइस मेरा भाई आ चुका है, हस्बैंड है ना लेने गए हैं उसको, तब तक मैं जाऊंगी जल्दी जल्दी किचन साफ़ करके नहा लूँगी क्योंकि खाना बनाने से मेरा किचन है ना बहुत ज़्यादा गंदा हो गया है। फिर मैं इसको हटा कर मेरे हस्बैंड है ना मेरे भाई को लेने चले गया और मेरा किचन गंदा हो गया। मैं जल्दी जल्दी किचन साफ़ कर रही हूँ। उसके बाद फटाफट मैं नहा कर आई, तब तक मैं वेट कर रही थी, तब तक ये रिसीव करके भाई को घूमने चले गए थे, पता नहीं कहाँ। मैंने फ़ोन लगाया, उसके बाद हस्बैंड बहुत सारा नाश्ता वास्ता लेकर आए, मेरा भाई भी आया, मैंने उसे नाश्ता कराया। उसके बाद मैं चली मोजिटो बनाया गाइस, मोजिटो बहुत टेस्टी लगता है। उसके बाद मैं चली बैगन का भाजा बनाने, मैंने बोला था ना बैगन का भाजा जब वो आएगा तब मैं बनाऊंगी। तो तेल को गरम कर दूंगी, जब मेरा तेल गरम हो जाएगा तो बैगन को क्या करूँगी, चावल में है ना कोट कर दूँगी। वीडियो मिस हो गया है गाइस, सिर्फ चावल, सूखा चावल में कोट करना है, उसमें थोड़ा भी पानी नहीं मैश मिक्स करना है। ऐसे सूखा चावल में कोट करके और फ्लेम को लो करके और पका रही हूँ।
तो ऐसे है ना, ये लाल लाल एकदम पका लेना है, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है गाइस। सच में सॉरी गाइस, मेरा ना क्लिपिंग पता नहीं कैसे मिस हो गया, जो चावल में बस बैंगन को उठाया और ड्राई चावल में कोट कर दिया। देख रहे हैं वो वाइट वाइट दिख रहा है ना, बस वो चावल, उसमें थोड़ा सा चाट मसाला, थोड़ा काला नमक मिला के और मैंने खाने को सर्व कर दिया गाइस। तो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइएगा। हाँ गाइस, और आपको मेरे वीडियो में क्या कमी लगता है, क्या चीज़ अच्छा नहीं लगता है, वो भी मुझे कमेंट्स में बताइएगा, और क्या अच्छा लगता है वो भी कमेंट्स में बताइएगा। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट ब्लॉग में। बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिएगा।